आज वेस्टर्न रेलवे के बड़ौदा डिवीजन में जेई पी वे के लिए एग्जाम्स हुए हैं 28/7/2024 को, जिसके प्रश्न इस प्रकार से हैं। पहला प्रश्न है, the minimum length of rail closure in metre at the time of emergency repair if the LWR gets buckled should be. आपातकालीन मरम्मत के समय यदि एलडब्ल्यूआर बकल हो जाए तो रेल बंद होने की न्यूनतम लंबाई मीटर में कितनी होनी चाहिए? तो जैसा कि आप एक स्नैपशॉट यहाँ आपने लिखा हुआ है, उसके हिसाब से आप देखें तो कम से कम साढ़े छः मीटर उसकी लंबाई होनी चाहिए इमरजेंसी रिपेयर के लिए। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन बी है 6.5 मीटर। प्रश्न संख्या दो, distance of first hole in millimetre from rail end to make the gapless joint should be. अंतराल कम जोड़ बनाने के लिए रेल के अंत से पहले छेद की दूरी कितने मिलीमीटर पर होना चाहिए? राइट साइड में हमने एक स्नैपशॉट लगा रखा है, उसमें अगर आप ध्यानपूर्वक देखें तो उसमें फर्स्ट होल की दूरी लिखी हुई है 83 metre for the gapless joint. अतः इसका जवाब होगा option B 83 metre, 83 millimetre sorry. हाँ, question number three, frequency of ERC lubrication in corrosion prone area is. संक्षारण प्रवण क्षेत्रों में ईआरसी स्नेहन की आवृत्ति जो कि वर्षों में है कितनी है? तो राइट साइड में स्नैपशॉट लगा हुआ है और संक्षारण प्रवण क्षेत्र के यानी कोरोजन प्रोन एरिया में इसमें दिया हुआ है कि वंस इन ईयर, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। प्रश्न संख्या चार, minimum ballast cushion in millimetre at TSR oblique CTR site should be. TSR और सीटीआर साइट पर न्यूनतम गिट्टी कुशन कितने मिलीमीटर होनी चाहिए? तो राइट साइड में स्नैपशॉट है, तो स्नैपशॉट के हिसाब से सीटीआर और टीएसआर के लिए जो न्यूनतम बैलास्ट कुशन होना चाहिए वो 300 मिलीमीटर होनी चाहिए, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। प्रश्न संख्या पाँच, distance in metre between the distance pieces on platform line should be. जो प्लेटफॉर्म लाइंस है उस पर दूरी वाले टुकड़ों के बीच में कितनी दूरी होनी चाहिए? तो राइट साइड में स्नैपशॉट लगा हुआ है, इन स्नैपशॉट के हिसाब से इन्हें करीबन 30 मीटर की दूरी पर लगाया जाना चाहिए, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। The maximum permissible bear on the nose of crossing is. CMS crossing के नोज पर अधिकतम बियर कितना है? स्नैपशॉट में क्लियरली लिखा हुआ है कि maximum bear permissible bear on wing rail on nose of crossing shall be 10 millimetres. यहाँ पर कहीं पर भी राजधानी रूट का वर्णन नहीं दिया हुआ है, तो अधिकतम मैक्सिमम जो परमिसेबल बियर होगा सवाल में वह होगा 10 मिलीमीटर, ऑप्शन सी।
प्रश्न संख्या सात, minimum distance in metre of a speed breaker from the gate post of the level crossing is. Level crossing के गेट पोस्ट से स्पीड ब्रेकर की न्यूनतम दूरी कितनी होगी मिलीमीटर सॉरी मीटर में? तो स्टेटमेंट आप आईआरपीडब्ल्यू में दिया हुआ है कि one speed breaker should be provided on either approach of the level crossing at a distance of about 20 metre from the gate post of the level crossing. इसके हिसाब से ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। प्रश्न संख्या आठ, फॉर 1673 1673 millimetre gauge the check rail clearance opposite to the nose of crossing should be. 1673 millimetre gauge के लिए क्रॉसिंग की नाक के विपरीत चेक रेल क्लियरेंस कितना होना चाहिए? तो सोलह सौ तिहत्तर मिलीमीटर गेज यानी कि पीआरसी स्लीपर पर, अगर पीआरसी स्लीपर पर है तो जो क्रॉसिंग का जो गेज होना चाहिए वो इकतालीस से पैंतालीस मीटर मिलीमीटर तक होना चाहिए, जो कि यहाँ पर किसी भी ऑप्शन में अवेलेबल नहीं है। तो जो नियरेस्ट आंसर है इकतालीस से चौवालीस millimetre, so it can be taken as the right answer. प्रश्न संख्या नौ, LWR can continue at least uh, on the far in the far side of the bridges by inserting SEJ at the distance in meter. तो राइट साइड में आपका स्नैपशॉट है कि welding welded rail may be provided over a single span bridges with rail free fastening and SEJ with 190 mm gap at 30 mm 30 meter away from the both the abutment. तो यहाँ पर इसके साथ संबंधित ये ऑप्शन बी इससे सही इसका जवाब होगा। Question number ten, while replacing more than one sleeper at least how many sleepers in between shall be kept intact? एक से अधिक स्लीपर बदलते समय बीच में कम से कम कितने स्लीपर बरकरार रखे जाएंगे? आईआरपीडब्ल्यू का स्नैपशॉट है, इसमें क्लियर लिखा हुआ है कि not more than one sleeper in thirty consecutive sleepers shall be replaced at a time. So option C इसका राइट आंसर होगा। Maximum lifting in mm at one time in LWR laid on concrete sleeper track shall be. Concrete sleeper track पर बिछाई गई एलडब्ल्यूआर में एक समय में अधिकतम कितनी लिफ्टिंग होगी? स्नैपशॉट है आरपीडब्ल्यू का, lifting should not exceed 50 mm at a time so as to allow proper consolidation. So इसका जवाब होगा option C 50। Range of temperature for the deep screening in LWR. LWR में गहन स्क्रीनिंग के लिए तापमान की सीमा कितनी रखी जाती है? स्नैपशॉट में बताया गया हुआ है कि if the range of temperature falls within the TD plus ten degree से लेकर के TD minus twenty degree Celsius, deep screening may be done without cutting and temporary destressing. तो इसका सही जवाब ऑप्शन ए होगा।
Question number 13, at the time of welding after pouring metal the train should be pass after how many minutes. धातु डालने के बाद वेल्डिंग के समय ट्रेन को कितने मिनट के बाद पास किया जाना चाहिए? तो यहाँ स्नैपशॉट है, उसके हिसाब से है कि 30 मिनट्स के बाद ही पास किया जा सकता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। Question number 14, for new track and through renewal of track tolerance for spacing of sleeper with respect to theoretical spacing. तो स्नैपशॉट में क्लियरली लिखा हुआ है कि स्पेसिंग ऑफ स्लीपर जब नया ट्रैक डालते हैं तो प्लस माइनस ट्वेंटी एम हो सकता है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। Question number 15, in a straight track gauge tolerance with new work और through renewal of work is done. सीधे ट्रैक में नया कार्य या टीएसआर किए समय गेज का जो टॉलरेंस है वो कितना है? तो सीधे ट्रैक में जो गेज का टॉलरेंस होता है वो माइनस फाइव एम एम से प्लस थ्री एम एम तक होता है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। Question number 16, unevenness is measured on the base of. तो जो इसमें ऑप्शंस दिए गए हैं वो कोई भी ट्रैक, अ, टीआरसी से मैच नहीं करते हैं, तो ये लो स्पीड के लिए जो, अ, मेजरमेंट करने के लिए अनइवननेस का है, जो मैनुअली हम मेजर करते हैं उसके आधार पर इसका हम जवाब दे सकते हैं। तो यहाँ पर 3.6 मीटर के कॉर्ड पर मेजर किया जाता है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। Question number 17, distance to place banner flag on the BG from the work site is. किसी भी वर्क साइट से जो बैनर फ्लैग लगाया जाता है उसको लगाने की दूरी कितनी है? तो उसके लगाने की दूरी 600 मीटर है। राइट साइड में स्नैप से I R P W M के दिए हुए हैं। While detonating the detonator, minimum safe distance to be maintained by the person is. Detonator का विस्फोट करते समय व्यक्ति द्वारा बनाए रखे जाने वाली न्यूनतम सुरक्षित दूरी मीटर में कितनी होती है? तो I R P W का स्नैपशॉट है सेफ्टी रेंज में, यहाँ पर क्लियर लिखा हुआ है कि कम से कम उसे 45 मीटर के रेडियस से दूर होना चाहिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा option B 45 metre. Number of insertion for lifting more than 30 mm for concrete sleeper is. Concrete sleeper के लिए 30 मिलीमीटर से अधिक उठाने के लिए प्रविष्टियों की संख्या कितनी होगी? अब स्नैपशॉट में लिखा हुआ है कि 1 insertion is adequate, 2 insertion may be necessary is lifting is above 30 mm। तो 30 मिलीमीटर से अधिक उठाने के लिए 2 इंसर्शन होगा, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। Minimum distance in metre between the two machine running in the same line should be. एक ही लाइन में चलने वाली दो मशीनों के बीच की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? जी एंड एस आर में तो इसकी दूरी 120 मीटर दी हुई है, पर पीवे मैनुअल और indian railway track machine manual में ये दूरी 200 मीटर दी हुई है, तो यहाँ ऑप्शन में 200 मीटर ही दिया हुआ है, तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा।
TVU of a LC is 90,000, what is the classification of this LC? एक एलसी जिसका टीवीयू 90,000 है, इसका एलसी का वर्गीकरण क्या होगा? तो एज पर जो क्लासिफिकेशन किया गया है कि 50,000 से ज़्यादा जो भी एलसीज होंगे उन्हें स्पेशल क्लास में वर्गीकृत किया जाएगा। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। Question number 22, during construction of formation slope of formation is kept as. संरचना के निर्माण के दौरान संरचना का ढलान इस प्रकार रखा जाता है। राइट साइड में स्नैपशॉट दिया हुआ है, आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें side slope two is to one है। तो ऐसा इसका जवाब होगा option A two is to one, two horizontal and one vertical. Question number 23, when a lorry is required to work within a station limit, the permission shall be obtained in writing before working the lorry. जब किसी लॉरी को स्टेशन की सीमा के भीतर काम करना आवश्यक हो तो लॉरी को काम पर लगाने से पहले किसकी लिखित अनुमति लेनी पड़ती है? तो जैसा कि आप स्नैपशॉट में देख पा रहे होंगे कि no work shall be commenced on the running line at a station without the written permission of the station master. So इसका ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा। Question number 24, SSC PWay in charge had to do push trolley inspection independently और accompanying ADN to cover his entire section once in how many months. SSC PWay प्रभारी को प्रत्येक कितने महीने में एक बार अपने संपूर्ण सेक्शन को कवर करने के लिए स्वतंत्र रूप से या एडीएन के साथ या डीएन के साथ पुश ट्रॉली इंस्पेक्शन करना होता है। तो आप स्नैपशॉट में देख रहे होंगे कि अगर 110 की एमपीएच से अगर अधिक है तो उसे दो महीने के अंदर में उसे पुश ट्रॉली या फुट इंस्पेक्शन से पूरा करना होता है, और अगर अदर सेक्शन है तो पुश ट्रॉली के लिए उसे दो महीने में एक बार पूरा करना होता है। तो क्वेश्चन तो क्लियर नहीं है, लेकिन दोनों ही ऑप्शंस में हमारा जो कॉमन जवाब आ रहा है वो आ रहा है दो महीने। तो इसका सही जवाब यहाँ पर दो महीने दिया जाएगा। Question number 25, SSC PWay in charge and JE अथवा SSC PWay sectional be inspect all level crossing once in how many months. SSC PWay प्रभारी या जेई पीवे प्रभारी, एसएससी पीवे प्रभारी को प्रत्येक कितने महीने में एक बार अपने संपूर्ण सेक्शन को कवर करने के लिए स्वतंत्र रूप से या एडीएन या डीएन के साथ पुश ट्रॉली करना होता है। सो, यहाँ पर एक जो आ, हिंदी वाला यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है वो गलत दिया हुआ है। जो हमारा क्वेश्चन नंबर 25 है जिसका इंग्लिश में है कि उसमें पूछा गया है कि लेवल क्रॉसिंग का पीरियोडिकल इंस्पेक्शन कितने समय होता है, तो हम उसे अंग्रेजी वाले को सही मानते हुए हम जवाब दे देंगे। स्नैपशॉट राइट साइड में है, इसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि प्रत्येक महीने उसका इंस्पेक्शन करना होता है और दोनों एक दूसरे से एक्सचेंज करके करते हैं, एक महीने इंचार्ज करता है और एक महीने सेक्शन वाला करता है। क्वेश्चन नंबर 26 की ओर देखें तो during which case gateman should not show stop hand signal but shall endeavour to attract the attention of the driver and the guard by shouting, gesticulating और अदर मीन्स। तो इसका आप I R P W M में स्नैपशॉट लिखा हुआ है पार्टिंग ऑफ ट्रेन में, इसमें क्लियर लिखा हुआ है कि अगर कोई गेटमैन ट्रेन में पार्टिंग अगर नोटिस करता है तो किसी भी हालत में वो डेंजर सिग्नल नहीं दिखाएगा। तो उसके हिसाब से यहाँ ऑप्शन सी ट्रेन पार्टिंग इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 27 में की ओर चले तो the top table of the guard rail at the major bridge should not be lower than that of the running rail by more than. प्रमुख पुल पर गार्ड रनिंग रेल की ऊपरी सतह और चलती रेलिंग सतह से कितना नीचे नहीं होना चाहिए। यह स्नैपशॉट है, इसमें देखिए लिखा हुआ है कि the top table of the guard rail should not be lower than that of the running rail by more than 25 millimetre. तो अतः इसका जवाब होगा 27 का ऑप्शन सी 25 मिलीमीटर इसका राइट आंसर होगा। Question number 28, steepest gradient on which rail dolly used use in permitted as per IRPWM। तो IRPWM के अनुसार सबसे तीव्र ढाल जिस पर कि रेल डॉली के उपयोग की अनुमति है। तो मैनुअल के प्रोविजन में लिखा हुआ है कि rail dolly shall not be worked on the section having gradient steeper than 1 in 200। तो इसके हिसाब से ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। 29 number question, shelf life of AT welding portion is how many years. AT welding का सेल्फ लाइफ कितना होता है? तो IRPWM में दिया हुआ है कि no specific shelf life has been indicated for the AT welding portion. तो इसके लिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 30 की ओर चलें तो joggled face plate with far end bolt shall be provided on AT weld after. दूर के छोर वाले बोल्टों के साथ जॉगल फेस प्लेट को एटी वेल्ड पर कितने समय के बाद या प्रदान किया जाएगा? तो इसके संबंध में कई प्रोविजंस हैं, जिनमें से कि ऑप्शन बी का प्रोविजन जैसा कि स्नैपशॉट में दिया हुआ है कि joggle face plate with far end bolt shall be provided on AT weld which have undertaken traffic equal to और more than 50% of the stipulated fatigue life of the rail. So option B इसका राइट आंसर होगा। Question number 31, how many days joining period is admissible on transfer to less than 1000 kilometre. अगर 1000 किलोमीटर से कम की दूरी पर स्थानांतरण हुआ है तो कितने दिनों की ज्वाइनिंग टाइम मिलेगी? तो स्नैपशॉट में लिखा हुआ है कि अगर एक, एक हज़ार से कम का अगर ज्वाइनिंग टाइम हो तो इसे इस कंडीशन में इसे 10 दिन की इसको छुट्टी दी जाएगी। यहाँ पर एक्चुअली ज्वाइनिंग टाइम जो एडमिसेबल है यहाँ पर टाइपिंग एरर हो गया है, तो इससे हम अभी सही कर देते हैं, क्योंकि इससे तो यहाँ पर जो हो जाएगा ये 10 डेज है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की ओर चलें तो how many year service is necessary for the compensated allowance. तो ये स्नैपशॉट राइट में है, एक लेटर रेलवे बोर्ड का है, उसके आधार पर इसमें लिखा हुआ है कि the employee has a minimum qualifying service of ten years, तो उसे कंपनसेट अलाउंस दिया जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। The railway service discipline and appeal rule came into effect from, तो ये स्नैपशॉट उसके लेटर्स का है कि जिसमें कि railway servant discipline appeal rule को कब लागू किया गया था। तो यहाँ पर आप देख सकेंगे लिखा हुआ है इसमें कि they shall came into force on the first day of October 1968। तो ऑप्शन बी इसका यहाँ पर राइट उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की ओर चलें तो what is the full form of MACP. तो एमएसीपी के जो लेटर्स लिखे हैं उसमें ऑलरेडी उसका फुल फॉर्म और शॉर्टकट लिखा हुआ रहता है। तो modified assured career progression scheme, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। थर्टी फाइव में दिया हुआ है कि how many maximum days child care leave can be sanction, कि बाल देखभाल अवकाश कितने दिनों अधिकतम स्वीकृत किया जा सकता है। तो ये जो क्लैरिफिकेशन के लेटर का स्नैपशॉट है जिसमें आप देख पा रहे होंगे कि लिखा होगा सात सौ दिन, सात सौ तीस दिन तक मैक्सिमम लिमिट दी हुई है, तो उसे मैक्सिमम लिमिट सात सौ तीस दिन तक उसे छुट्टी दी जा सकती है। राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ? तो स्नैपशॉट जो राजभाषा अधिनियम के साइट से हमने लिया है, तो राजभाषा अधिनियम के साइट पर लिखा हुआ है, राइट साइड में देखें दस मई उन्नीस सौ तिरसठ, तो उसके हिसाब से ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। जोनल राजभाषा कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष कौन है? तो जोनल राजभाषा कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष जीएम होते हैं। ये गोरखपुर द्वारा जारी किया गया राजभाषा समिति का प्रश्नोत्तर है, जिसमें आप देख रहे होंगे कि क्षेत्रीय रेलवे राजभाषा कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं, तो वो लिखा हुआ है महाप्रबंधक यानी कि जीएम। केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। ये भी गोरखपुर के Question Bank से लिया गया है कि केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष, यहाँ पर देख रहे हैं कि उत्तर ग लिखा हुआ है यानी प्रधानमंत्री, तो इसका सही जवाब प्रधानमंत्री होगा। क्या अंग्रेजी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल है? बगल में स्नैपशॉट लिखा हुआ है जिसमें कुल बाईस भाषाएं हैं, बाईस भाषाओं का नाम लिखा हुआ है। इन बाईस भाषाओं में कहीं भी आप अंग्रेजी आपको दिखाई नहीं देगा, तो अतः अंग्रेजी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल है, इसका जवाब होगा नहीं। और आज का आखिरी सवाल है कि राजभाषा आयोग की सिफारिश पर गठित समिति के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राजभाषा आयोग की जो आयोग, राजभाषा जो आयोग बना था उसके जो अध्यक्ष थे वो बीजी केर थे, और उस पर जो समिति बनी थी उन्नीस सौ सत्तावन में उसके अध्यक्ष थे पंडित गोविंद वल्लभ पंत यानी कि जीबी पंत। तो अतः इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर इसमें किसी सवाल में कोई आपत्ति है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकते हैं। धन्यवाद, फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में।